कि लाश्टेन वालो कहने का मतलब है कि हम लोग static chapter mean, median, mode यह 4 chapter है एक chapter में 4 types है इसका तो हम लोग बहुत सरा किये है, mode किये है, median किये है तो mean वाला बता रहें, mean का यह application केतना number है 14 number है, केतना number application है 14 number है, important application है, इसलिए बता दे रहें, आप लोग कर लिजएगा महरवानी करके आप कहने का मतलब है बहुत ही असान है यह पहली बात है कि असान भी बहुत है तो बने का कैसे mean का, याद रखे यह कौन सा चिप्टर है यह आपका mean वाला पार्ट का, हम लोग बना रहें, क्या बना रहें, mean वाला पार्ट का page number 339, देखे, कोशन क्या है, कोशन जो एक्जाम में आया है find the average mark, कितना दिया हुआ है, 32 student का, 32 student कितना student? 32, याद रखेगा 52 यह इसका बाद में काम होगा तो बोलर average mark जो है, total कितना है, 52 student का, class 10 वाले का, school, using the direct method कौन सा method यूज किया, direct method, assume mean में method में बोला निकालने के लिए, इसका जो mean निकालिएगा यह बोल दिया है, खुल के, किस में बोला है, एक बोला है, direct method में बताईएगा, और एक बोला है, assume method में बताईगा हम लोग दोनों करेंगे, समझ में आया, हम लोग का करेंगे, दोनों करेंगे, याद रखेगा, यह method में भी बनेएगा, तो वही answer आएगा तो कहने का मतलब है कि दोनों method बना के हम देखा देंगे एक्जाम में अगर आएगा एक पुछेगा तो आप एक बताईगा दोनों पुछेगा तो दोनों बताईगा यह देखेगा direct method and assume method याद रखेगा assume mean और यह direct method कोई हम पुछेगा वाईप की क्या बताईगा याधा के आटो धिक है पुछेगा यह बनाते हैं Sadababou του ने दीखेगा से आने वाला साल में आपको भी काम chanting कैने का मतलब है कि तीन student कितना करके लाया 48 करके यह अ खतना नमbर काता है 4 नमबर काता है 8 To कहने का मतलब यहां पे आये हम लोग बनाते है यह 2600 का बना यह यह 2 2600 का बना येगा तो यह घिर को चाप दिया। यह ड्वलस लेंगे यह 30 थी तérioच यह 35 n है को यह चाप देंगे तो कहने का मतलब यह है इस हम आप सी इस तो कहने का मतलब है बाबु नोग उलग और यह दूम चैह यह पांच नोबर और आने वालї साल के लिए आपको भी काम आगEगा उसका इसमेद है आप आपाभी सब्सक्राइब कर दीजागा आने वाला साल में सब्सक्राब करिएगा फिलाले भी समझ लिजिए तो इसको fx निकालेंगे fx कैसे निकालेंगे multiply करेंगे तो multiply करेंगे तो याद रखेगा fx यह हो गया f और यह हो गया x अगर exam में आएगा अगर exam में आएगा तो इसी चाप दीजिएगा याद रखेगा मेरा बात मेरा बात याद रखेगा कहने का मतलब है कि f1 x1 को multiply करेंगे तो यहां लिखेंगे तो हम बता रहे हैं आप लोग समझ जिएगा idedig 30 ko multiply करेंगे 4 से तक इतना आएगा पता है 122 है आपको यह वल लिखना यह नहीं लिखना याद रखेगा हम बता रहे हैं फिर उसके वाद देखे इनून को multiply करेंगे इसको इससे करेंगे इसको इससे करेंगे तो देखें 33 इंटू 7 का होगा इसको multiplier करेंगे 231 आएगा मेरा बास समझ में आया हम का बुलरे ध्यान से देखो बच्चा लोग हम क्या बुलरे ध्यान से देखी है इसको इससे multiply करेंगे तो 35 इंटू 10 कितना होगा 350 होगा कितना होगा 350 फिर उसी तरह 40 x 15, कितना होगा, इसको इससे किये, तो याद रखेगा, इसको इससे करेंगे, तो कितना होगा, आपका 600 होगा, इसको इससे करेंगे, 43 x 8 से करेंगे, तो कितना होगा, 3, 44 होगा, multiply करिएगा आप लोग अब इस तरह से हम बार बार नहीं करेंगा हम आपका बता दे रहें 45 को 5 से करिएगा तो कितना आएगा आप बोल दीजेगा कितना आएगा बुलिएगा टू टू फाइगा उसी तरह 48 को 30 करेंगा तो कितना होगा 1 4 4 यह जो आएगा यह तरीका बता आएगा आईसे आहिए लेकिन आपको यह मैन लिखना यह वले बॉक्समें ड्रग यह वला लिखना अथिक है आपको यह वला लिखना यह हम दिखा दिये हैं आपको समझने के ठिक है आप कहने का मतल है D कैसे निकले लगा? दिके हाँ यहाँ पर Fd है तो D तो निकलना मोगा यहीग निकलना होगा तो D निकलना यहाँ लूहें करेंगी अब मसला यहाँ आता है कि assume method में बोला है हम लोग को assume करना होगा psychiat है क्या assume करेंगे? तो आये हम लोग लिट करके बताते हैं यहाँ पर आपका Azurem कर लिया अप लिख दीजेगा Q लिखिएगा यहाँ पर एक दम सुंदर सा लिखिएगा let, assume Awesome, mean ठीक है क्या मान लेंगे A मान लेंगे क्या करेंगे 40 को ठीक है आप यह चालिस्वा कहां पिछाए है, तो हम दिखाते है, यह जो रहू है, यह वाला इसमाह पना पिछा लिए, जूह का दिन नहीं ऊहला दरोग को हम ohnी न स्क्राइब खर स कुछे लिए रहना है। अर्वी चर्वी सब छुड़ा देता है जब बनाता है ये तो ये जो मीन है न तो इतर कहने का मतलब है मीन जो है कितना है चालीस है तो ए माने तो यहां पर फर्मूला काई पता है यहां पर जो लगेगा दीडीडीडीडीडेीडीटीडीडीडीjat caitना होगा चालीस होगा तो यह डीडीडी2डीडीडीडीडेटीडीडीटीडीडीडीडीडीडीं के विदाऊ पता है यह सब धायं 25th गाणिए एकस की जगह का सब्धायंगे10 टैक सिद्रेटीड बढ़एंगे30 गाफ़गाशनी 10 में से 30 जाएगा, तो कहा बचेगा, 10 बचेगा, तो नॉर्माली क्या बोले रहे हैं, हम करके दिखाए, आप लोग को समझ में तो आ जाना चाहिए, नॉर्माली क्या होता है, कि यहां पे रफ्यूज होगा, यहां पे देखे हम बता रहे हैं, माल लीजिए, D1 निकलना, ठीक है, तो यहीं देखिए, X1 मैंने 40 है, X का वैलू कितना है, माल लीजिए, X का वैलू यहां पे 30 है, 30 बटा है, मैंने 40 होगा, तो अंसर का आएगा, 40 में से 30 जाएगा, 10, 40 का असाइन बढ़ा है, तो मैंने 10, तो यहां पे का लिखेंगे, मैंने 10, ठीक है, नहीं समझ में आय ठीक है, तो यह लिजे 33 माइनस, यह वाला 40 लिखेंगे, तो का होगा, क्या होगा, माइनस 7, समझ में है कैसे आया, उसी तरीका से नेक्स करेंगे, यह X है, X की जापर का है, यह सब 1 है, तो एक बर, एक बर, एक बर एक बर इसको, तो यह 35 वा लिखेंगे, यह 35 माइनस का ल तो का लिकेंगे, इस में से जाएगा, माइनस 5 बहुत बढ़िया फिर उसके बद एका करेंगे, इन चलिस वा लिखेंगे, यहाँ पर 40 दिये, माइनस 4 मोला का 40, 30 je 40 queda apart. उस खतो हम आपको बता रहे हैं. जर को बता रहे हैं को रिखने के जोतुन हैं, मैं ज हुआ है, अदो को 11, उसके अगले होचे กhõesए मैं का पर 43 मेनस 40 तो 15 mm 40 में से 40 जा जा गली कितना साथा, कितना साथा,ತैना साथा एक बचंग 15 कि कर से 95 कोником 1 मेंस किसे करियेगा किसे करियेगा किसे करिये अरे LOOK BORNIREanc मेंस कच करों किसे करेंग Training कर फूर से क्याम कर रहा है तो याद रखे कि चलिसवा यहां से आया हम लोग किस को एजूम कर लिए थे मीन को यह वाला चालिस को तीन उपर से छोड़के तीन नीचे से छोड़के इसको माल लिए ठीक है कोई प्रब्लम है यह हम लोग आगे का काम कर रहा है F D बोला निकालने के लिए F D F तो यह वाला रहा पहली बात और D कुन वाला हुआ नया निकाले यह वाला A है D समझे यह वाला है D और E है F तो इसको इससे मल्टिप्लाइ करेंगे तो अंसर आएगा हम करके दिखाए देरे ब्रैकेट में आईए यह रहा चार और इंटु यह रहा माइनस दस तो का होगा पता है मैनस 40 बच्वा सब समझदार होगी यह उसी तरह यह साथ यह देख दम उठके इससे करेगा मल्टिप्लाइगा यहां तो कहने का मतलब है यह साथ इंटु मैनस साथ का होगा मैनस 49 समझ में आया मैन इसको जूम करी इसको दिखाना मैन और थोरा सब उठेगा तो इससे का भी दिखाना तो ऐसा कवर के रही चूते गा तो चलेगा लेकिन इस दूनों को मैन दिखाना बच्वा को यह लोग को तो कैने इस दोनों को मल्टिप्लाय करके यहां पे करना इ यहां पर यह दसवा को 5 से किये, तो आइए यह हुआ 10 into minus 5 कहा होगा, minus 50, minus 50, फिर इसके बाद कहा करेंगे, यह 15 को किस से करेंगे, बच्पन से अम्मा सिखाई होगी, कि 0 से कोई भी number multiply होगा, तो का होगा, इससा ना अभी बच्ची अभी भी बोल दी, का बोले 0 बोली है, तो कहने का मतलब है, कोई बड़ा बात बोल दी माशन, तो 8 तर के कितना होगा, 8 into 3 कितना होगा, 5 into 5, तो क्या होगा, 25, 5 को multiply करेंगे, 25, फिर उसके बद यह 3 को इससे करेंगे, तो क्या होगा, 3 into 8, तो अर्थ के 24, यह कहने का मतलब है, यह ऐसे निकला, समझ में आया, यह 40, 49, 49, 49, 45, 25, 24, यह जो आया है, यह ऐसे आया, इतना करने के बाद, हम लोग इसको calculate करेंगे, तो इसको calculate करेंगे, तो हिहाँ पर का लिखेंगे, तो हिएपकर लिखेंगे, आप लोग स्केल से learn की, ठीक है, लैन खीचने के बाद, यहाँ पर क्या लिखेंगे, टोटल, ठीक है, यह टोटल के बाद ऐसे लिखेगा, इस सारा कोईट करेंगे, करेंगे, यह दिखेए न, तो सिगमा एफ वन कितना होगा, आपका इसको जब आइट करेंगा, तो 52, तो मेरे कहने का मतलब है, बाबू लोग, यह जो है, यह जो है, एसा एफ एक्स कैसे निकाल यह जो है, तो कितना आएगा, आपका आएगा, 2014, आपका इसा नहीं बोलेगा, इस साल हम बोले रहे, इस जोहर का नमबर आया, 2014, अभी नहीं बोले, 2000 फोटें में कौन-कौन बच्चा पैदा हुआ है, यहाँ पैसा कोई नहीं हुआ, क्योंकि इस सब का है, यह भी पैदा ह तो कहने का मतलब 2014, यह हुआ, उसके बाद क्या खेले, यह आपका FD का निकाल लेज़े, E लगेगा, तो E हो गया, Sigma FIDI is equal to, इसको कहा है, मैनिस मैनिस को जोड़ देंगे, पलस पलस को जोड़ देंगे, फिर दूसरे से मैनिस कर देंगे, तो कितना आएगा, मैनिस का तदा ज्यादा है, तो मैनिस कर गए, यह आएगा, ठीक है, अब आई यह हम लोग बनाते है, मैन फर्मूला का का, ठीक है, तो हम लोग को दो बोला था, क्या बोला था, एक, डारेक्ट मेटर, ठीक है, कोशन में बोला था, क्या लिखेगा, दा, क्या लिखेगा, दा, मेन, बाई, डारिक मेटर ने ठीक है डारिक मेटर का जो है कुछ निकरना है यह जो ऊपर में यह जो नजर आ रहा है इसको उपर लिखेंगे इसको नीचे लिखेंगे और रखके लगर देंगे का हो गया 222014 हो गिया और नीचे का हो जाएगा 52 है इसको इससे का करेंगे काट देंगे काट देंगे तो डिवाइट करेंगे जो भी आएगा काएगा अंसर तो आपका आएगा 38.73 यह एप्रोक्स हो गिया समझ में आया क्या हो गिया यह एप्रोक्स हो गिया यह आपका अंसर हो गिया पभू यह आपका अंसर होगा जो होगा है 2000 14 52 इसको divide कर सबक्रीगों इसको दिडर आएगा so on हम सबाद को जो आपका याइद CHA1 बनाएगे लिखए यहां पर देखे यह जो है आपका क्या लिखेंगे यहां पर लिखेंगे to मेर्ब आख़ें क्या होगा आज़法 में मैथेड ठीक है यह जो है इसका फर्मूला का पता है इसका फर्मूला बड़ा हाड है ए लिखे ठीक है पलसवा दिये सिगमा एफ आई डी आई बाई नीचे का होगा सिगमा एफ आई ठीक है तो कहने का मतलब है बाभू लोग यहां दिखेगा एक कितना था एक और जूम किया थे 40 था मतलब है 40 sigma fdi केतना है minus 66 by नीचे sigma f केतना आया था 52 आया था तो याद रखेगा यह उपर में plus minus change होगा ब्रैकन में लिखेंगे इसको अपलेख सकते है 40 plus minus क्या होगा minus 66 by 52 ठीक है उसके बाद हम लोग का लेंगे तो याद रखेगा इस 40 वा ठीक लिखेगा लेंगे इसको इससे divide कर दीजेगा E66 है 52 है इसको divide कर दीजेगा set में divide करेगा E52 divide by 6 है ना तो इसको जो divide करेंगा हम लोग रख में तो केतना आएगा 1.27 आएगा 1.27 कैसा आएगा यह हम आपको बताते हैं कहने का मतलब है कि यह 66 दिवाइड 52 to 52 तो चो में से 2 गिया चार और यह चे में से 5 गिया एक और यह पर अब यह चोटा नमबर तो यह पर पॉइंट देंगे तो यह पर जीरो आएगा आपका होगा 52 तूजा कितना होगा 52 तूजा तो 2 से करेंगे 52 2 is a 2 2 is a 4 5 2 is a 10 तो ये रहा 1 1 cancel ये 10 में से 4 गया, तो क्या बचेगा? 0 है तो 1 को देगा 10 होगा, 10 में से 4 गया 6 और ये 3 बचेगा, ठीक है? फिर 1 0 देगे आप 52 7 जा 52 7 को मटिपला करिए तो कहने का मतलब है बाबू लोग यहां पर 6 करेंगे 52, 6 है कितना होगा 312 ठीक है 312 आया तो ये 3-3 तो कटा अब क्या होगा 0 से तो 2 जग ना 8 बचेगा ये 10 से 2 जग 8 बचेगा ये बचा कितना है 5-5 एक जग जगा है तो 4 बचेगा फिर उसके बाद क्या होगा 48 है फिर एक 0 देंगा फिर ही कटेगा तो कितना से कटेगा देखिए 52, 9 जग कितना होगा 4, 6, 8 तो कहने को ये 4 कटेगा ये 10 में से 8 जगा 2 और यहां से क्या होगा आपका 7 में से 6 जग ये कंटिनूर नंबर आगा तो हम लोग क्या करेंगा याद रखेगा यहां पर गौर से देखिए यहां पर गौर से ये देखना होगा कि 1.26 है न तो हम लोग क्या पॉइंट के बाद दो नंबर लेंगे एक और दो और हम लोग का मैतमेतिक जवान में बोला जाता है 7 में एक चेप्टर है बोला गिए अगर ये वाला नंबर 5 या 5 से बरा हो ये वाला नंबर 5 या 5 से बिग हो तो उसके सैड वाले में मतलब इसमें एक आइट कर दिया जाता और इसको जीरो कर दिया जाता तो इसको आप बोल सकते है 1.26 की जगह क्या हो जाएगा 7 और जीरो हो जाएगा तो ये हम लोग यहां पूट कर दिए ये हम लोग कहां पूट के यहां की है तो आप बोल सकते है चालिस में से 1.27 जाएगा तो कितना बचेगा तो आप बोलिगा 38.73 का लिखेगा अप रोक्स ठीक है तो कहने का मतलब है कि दोनों मैथर से अंसर सेम आया तो दोनों में से कोई भी मैथर बनेजिएगा एग्जामे मार्क्स में लेगा और जब दोनों पुछेगा तो दोनों बनेजिएगा ठीक वाग